नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। Aaj Ham banaenge paneer korma. स्वादिष्ट paneer korma banane ka अनोखा तरीका, स्वादिष्ट paneer korma masala recipe आप सबको बहुत पसंद आएगी। इतनी टेस्टी बनती है कि आप ढाबा रेस्टोरेंट सब भूल जाएंगे, इतनी बढ़िया बनती है ये घर के अंदर, देख के ही मुंह में पानी आ रहा होगा। तो आप इस रेसिपी को जरूर बनाइए। वीडियो पसंद आए तो प्लीज वीडियो को लाइक शेयर जरूर कीजिए और पहली बार चैनल देख रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही दबा दीजिए बेल आइकन का बटन। चलिए paneer korma बनाने के लिए हमें चाहिए दो प्याज को मैंने छील कर पतले पतले काट लिया, दो टमाटर, एक इंच अदरक, दो हरी मिर्ची, ये सब्जियां चाहिए। ये 200 ग्राम पनीर है, इसमें से मैंने पनीर को काट लिया, थोड़ा सा पनीर साइड में रख लिया है। और इधर मैंने गैस जलाया है, हाई मीडियम आंच उसमें मैंने कढ़ाई चढ़ाई है। कढ़ाई के अंदर मैं दो बड़े चम्मच तेल डाल रहा हूं। जैसे ही तेल गर्म हो गया, हमारे पास जो दो प्याज थे लंबे पतले पीस में कटे हुए वो मैंने डाल दी है। अब इस प्याज को आपको क्या करना है, सुनहरा डार्क ब्राउन होने तक सेकना है। इसको चलाते हुए आप इसे सेक लीजिए, इस तरीके से बीच बीच में चलाते रहिए, छोड़ दीजिए, दो चार मिनट लगती है। जब थोड़ी सिकने लगे तो काजू डाल देना है आपको दो बड़े चम्मच। मैंने दस पीस काजू लिए, उनको काट के डाले हैं, दस पीस ले लीजिए और इनको इस तरीके से सुनहरा ब्राउन कर लीजिए चलाते हुए। जब जैसे ही ये सुनहरा ब्राउन हो जाए इस तरीके के, तो इनको आप निकाल लीजिए एक जालीदार चम्मच से, ताकि तेल जो है वो नीचे रह जाए। इसी तेल में हम पनीर को सेक लेंगे। तो मैंने प्याज को निकाल लिया, जैसे ही प्याज सिक गए, ब्राउन ब्राउन से हो गए, तो प्याज को मैंने बाहर निकाल लिया है। ग्रेवी के लिए चाहिए हमें ये, और ये तेल इसी के अंदर है, इसी के अंदर हम पनीर को सेक लेते हैं। चारों तरफ से पनीर को सुनहरा ब्राउन होने तक सेकना है। और इधर हम जब तक पनीर उधर से सिक रहा है तब तक आधा एक इंच अदरक का टुकड़ा रफली चॉप करके डाल दिया मिक्सी के जार के अंदर, दो हरी मिर्ची रफली चॉप करके डाल दी है और दस पंद्रह कली लहसुन डाल दिया है मैंने इसके अंदर, और दो टमाटर नॉर्मल साइज के ही रफली चॉप काट के अब मैंने मिक्सी के जार के अंदर डाल दिए हैं। अब इनको हमें क्या करना है, बारीक पीस के इसका पेस्ट बना लेना है ग्रेवी के लिए। चलिए तो इसको हम बारीक एकदम पीस लेते हैं और इसका एक बारीक सा पेस्ट बना लेते हैं अच्छे से। देखिए मैंने टमाटर को पीस लिया, टमाटर, अदरक, हरी मिर्ची, लहसुन को पीस लिया है, बारीक पेस्ट बन के है, इसको साइड में रख देते हैं। इधर पनीर ब्राउन एक तरफ से हो चुके हैं, तो इनको इस तरीके से पलटते पलटते आपको चारों तरफ से सुनहरा सुनहरा ब्राउन ब्राउन सा सेक लेना है। जैसे ये पनीर सुनहरा सुनहरा ब्राउन ब्राउन सा चारों तरफ से सिक जाए, तब आपको क्या करना है, इस पनीर को पानी के अंदर निकालना है। देखिए एक बोल में पानी लीजिए, पानी के अंदर पनीर को निकाल लीजिए। इससे क्या होगा, पनीर जो है हमारा एकदम सॉफ्ट रहेगा। जब हम खाएंगे तो मुंह में पता भी नहीं लगेगा कि पनीर खा रहे हैं, एकदम घुल जाएगा, इतना सॉफ्ट रहेगा। पानी के अंदर डालिए पनीर को। अब इसी कढ़ाई के अंदर मैं तीन बड़े चम्मच देसी घी डाल रहा हूँ, थोड़ा सा तेल बचा हुआ है।
तो इसी कढ़ाई के अंदर बना लेते हैं। जैसे घी गर्म हो गया तो तड़के के लिए एक तेज पत्ता, दो लौंग, एक बड़ी इलायची, एक दालचीनी का टुकड़ा, आधा चम्मच जीरा मैंने इसके अंदर डाल दिया है। जैसे ही तड़का ब्राउन कलर का हो जाए तो हमारे पास जो टमाटर अदरक लहसुन का पेस्ट था वो मैंने डाल दिया। इसी के साथ वन फोर्थ कप पानी मैंने और इसके अंदर डाल दिया। अच्छे से मिलाएंगे। इसको क्या करना है, इसे हमें पकने देना है। दो चार मिनट लगेगी इसको पकने में। एकदम ऐसे मतलब एकदम ड्राई हो जाए ये ग्रेवी, तब तक हमें इसे पकाना है। तो इसको पकने देते हैं। और हमारे पास जो प्याज थे, जो भुने हुए प्याज और काजू थे, उनको हम पीस लेते हैं। ठंडा हो गया है थोड़ा, ठंडा होने के बाद पीसना है। अब इसके अंदर हम एक छोटी चम्मच लाल मिर्ची पाउडर डाल देते हैं और वन फोर्थ चम्मच हल्दी पाउडर, एक छोटी चम्मच भर के धनिया पाउडर और इसी के साथ हम इसके अंदर डालेंगे आधा कप ताजा फ्रेश दही, ज्यादा खट्टा नहीं होना चाहिए। अब इसका एक बारीक पेस्ट बना लेते हैं हम। चलिए इसको हम मिक्सी में बारीक पीस लेते हैं। देखिए मिक्सी मैंने बारीक पीस लिया है, एकदम बारीक पेस्ट बना लिया है। इसको हम साइड में रखते हैं और चेक करते हैं हम ग्रेवी को। देखिए ग्रेवी एकदम ड्राई हो गया, थोड़ा सा और पकाएंगे इसको, एकदम ड्राई कर लेंगे। एकदम ये जो घी है वो रिलीज कर दे, तेल रिलीज कर दे। आप तेल में भी बना सकते हैं, बटर में भी बना सकते हैं, घी में भी बना सकते हैं, जिसमें चाहे आप बनाइए। देखिए एकदम ड्राई सी हो गई है ग्रेवी, तेल घी रिलीज कर दिया। तो हमारे पास जो प्याज और काजू की ग्रेवी थी वो हम डाल देते हैं। इसी के साथ मिक्सी के जार को धो के आधा कप पानी भी मैंने इसके अंदर डाल दिया है। और अब हम जो बाकी जो मसाले हैं वो डाल देते हैं इसके अंदर। बहुत ही स्वादिष्ट Paneer Korma की सब्जी है दोस्तों, आप कभी भी बना सकते हैं, किसी भी टाइम बना के खा सकते हैं। कसूरी मेथी डाल रहा हूं एक छोटी चम्मच भर के, और आधा चम्मच से थोड़ा सा ज्यादा नमक डाला, आप स्वाद अनुसार डालिए। और ये पनीर मसाला है, आधा चम्मच आप kitchen king मसाला डाल सकते हैं। और ये वन फोर्थ चम्मच गरम मसाला पाउडर मैंने डाला है। पनीर मसाला आप कोई भी, आप जो आपको पसंद हो डाल सकते हो, वैसे मैंने kitchen king मसाला डाला है। इसको अच्छे से मिलाते हैं और इसमें जब तक बॉईल आता है तब तक हम इसके अंदर हमारे हमने जो पनीर बचाया था ना थोड़ा सा, उसको ऐसे कद्दूकस करके डाल देना है और थोड़ा सा रख लेना है। जब हम सर्व करेंगे ना ऊपर से डालने के लिए चाहिएगा। तो पनीर को कोरमा बनाने का यही एक तरीका होता है, ग्रेवी के अंदर पनीर को कद्दूकस करके डाला जाता है, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है, पता नहीं लगता लेकिन बहुत अच्छा टेस्ट आता है इससे। तो अब हम इसको पांच छह मिनट मीडियम आंच पे पका लेंगे, लो मीडियम आंच पे पका लेंगे पांच छह मिनट ढक्कन लगा के। पांच छह मिनट पकाने के बाद देखिए ग्रेवी एकदम पक चुकी है, तेल रिलीज कर दिया है एकदम। देखिए ग्रेवी ऐसे जालीदार सी हो गई है। तो अब हम इसके अंदर पानी में से पनीर निकाल के इसके अंदर डाल देते हैं, पानी हटा देना है। हाँ, इसके ऊपर हरा धनिया डाल देते हैं। Paneer Korma बिल्कुल बनकर तैयार है। देखिए कितना शानदार लग रहा है, देख के मुंह में पानी आ रहा है। आप लच्छा पराठा, नान पराठा, इन सब चीजों के साथ खाइए, बहुत ही टेस्टी लगता है। लंच में बनाइए चाहे डिनर में बनाइए। वीडियो पसंद आए तो प्लीज वीडियो को लाइक शेयर जरूर कीजिए और पहली बार चैनल देखे, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि ऐसी वीडियो मैं लाता रहता हूं। सब्जी दो तीन मिनट पकने के बाद बिल्कुल रेडी है और आपको लगे कि ग्रेवी गाढ़ी है तो आप गर्म पानी डाल के इस ग्रेवी को पतला कर सकते हैं। चलिए सब्जी बिल्कुल तैयार है, देखिए कितनी गजब लग रही है। तो आप इस तरीके से जरूर बनाना, किसी त्योहार पे बनाइए, चाहे कोई गेस्ट आ रहे तब बनाइए, जब मन करे तब बनाइए। एक टेस्टी सी Paneer korma की ये रेसिपी है और मैं उम्मीद करता हूं आप सबको पसंद आएगी। तो बनाते रहिए, खाते रहिए, बताते रहिए। मिलता हूं फिर मैं नई रेसिपी के साथ। इस तरीके से आपको पनीर थोड़ा सा जब भी आप सर्व करें तो ऊपर से इस तरीके से डाल देना है। तो इस तरीके से आप इस सब्जी को बनाइए, खाइए और मुझे कमेंट करके बताइए आपको ये रेसिपी कैसी लगी। फिर मिलते हैं नई।